गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं सैटरडे संडे को हम आपको कुछ हट के क्लास देते हैं, आपकी रेगुलर लाइफ नहीं होती है। आज हम आपको कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें दिखाने वाले हैं, ज़रा ध्यान से देखना, इनको समझना क्या है ये। आपने अक्सर वाहन देखे होंगे यूपी में, चाहे वो कार हो, बाइक हो, ट्रक हो, ट्रैक्टर हो, कुछ भी हो, उस पर नंबर पड़ा होता है, उसमें लिखा होता है यूपी चवालीस, यूपी सत्तर, यूपी पचहत्तर। इसका मतलब क्या होता है, ज़रा ध्यान से समझना। अगर आपने सड़क पर कोई गाड़ी देखा जिसमें लिखा यूपी सत्तर, इसका मतलब क्या हुआ, इसको देख करके आप समझ जाओगे कि ये किस ज़िले की है। जैसा कि यूपी सत्तर इलाहाबाद का कोड होता है, प्रयागराज का। यूपी अगर चवालीस की बात करें तो सुल्तानपुर का होता है, और अगर यूपी बहत्तर की बात करें तो प्रतापगढ़ का होता है, और अगर इसमें यूपी बयालीस की बात करें तो फैज़ाबाद का होता है। इसी तरह से हर एक ज़िले का अलग-अलग आरटीओ कोड होता है। इससे आप कोई भी वाहन देख करके उसका पता लगा सकते हैं किस ज़िले का है। यहाँ पर हम आपको एक बहुत बड़ी बात बताने वाले हैं। दूसरी बड़ी बात ये है, अभी इसको हम आपको विस्तृत दिखाएंगे ज़रूर। दूसरी बड़ी बात ये है कि आप किसी भी वाहन को लिख देख करके उसके मालिक का नाम पता कर सकते हैं। मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ। जी हाँ, आप कमेंट करिएगा, हम उसको ज़रूर दिखाएंगे, आपको वीडियो दिखा देंगे कैसे जाने किसी के वाहन के मालिक का नाम। उसका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको टाइप करना होगा वाहन, और वो स्पेसिफिक नंबर मुझे अभी इस समय नहीं याद है फ़िलहाल। आपको टाइप करना होगा वाहन और स्पेस दे करके उसमें लिखना होगा नंबर। जैसे मान लेते हैं कोई वाहन है यूपी सत्तर और ए टी अड़तालीस छियालीस, मतलब कुछ भी है, इसको लिख करके आपको एक नंबर होता है सरकारी गवर्नमेंट का, उस पर आपको भेज देना है। डायरेक्ट तुरंत आपको उस वाहन के मालिक का सारा डिटेल आ जाएगा, मतलब किसका मालिक कौन है, इस वाहन की जो मतलब इंश्योरेंस वगैरह है, कब तक है, क्या कैसे है, सब कुछ आ जाएगा। कमेंट करना, वीडियो में उसका लिंक मिल जाएगा। वैसे आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखना, वहाँ पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा, देख लेना, ठीक है। और ऊपर आई बटन में भी उसका लिंक आपको दे दिया जाएगा, उसको भी देख लेना, वहाँ से भी मिल सकता है। तो मित्रों, आप लोग सोच रहे होंगे यूपी ग्यारह से काहे शुरू है, यूपी दस कहाँ गया। तो देखिए, जब उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड का विभाजन हुआ था तो जो यूपी एक प्रकार से जीरो वन से लेकर टेन तक है, हमारी जानकारी के मुताबिक वो उत्तराखंड में चले गए हैं, ठीक है। तो वो उत्तर प्रदेश में नहीं है, वो उत्तराखंड में है। उत्तर प्रदेश में यूपी ग्यारह से शुरू होता है सहारनपुर से, यूपी बारह है मुजफ्फरनगर जिला है, यूपी तेरह बुलंदशहर, और यूपी चौदह है गाजियाबाद, यूपी पंद्रह मेरठ, यूपी सोलह नोएडा गौतम बुद्ध नगर, ठीक है। नोएडा को क्या बोलते हैं, गौतम बुद्ध नगर बोलते हैं। और आगे अगर चलें तो यूपी सत्रह बागपत और यूपी अठारह प्रबुद्ध नगर, यूपी बीस है बिजनौर। अगर किसी कार में लिखा है यूपी ट्वेंटी, देखिए ये जो वी की तरह बन रहा है, इसको बुरा मत मानिएगा, मैं यू ही लिखना चाहता हूँ। यूपी ट्वेंटी अगर लिखा है और उसके आगे नंबर पड़ा है, अगर कहीं आप कार देखते हैं, मानते हैं लावारिस ही खड़ी है, किसी भी हालत में है, तो आप उसको ये समझ जाएं कि बिजनौर की कार है।
UP twenty one Moradabad, UP twenty two Rampur और तेईस यूपी तेईस, ट्वेंटी थ्री ज्योतिबा फुले नगर, यूपी चौबीस बदायूं, यूपी पच्चीस बरेली, यूपी छब्बीस पीलीभीत, यूपी सत्ताईस शाहजहाँपुर, यूपी अट्ठाईस अयोध्या। देखिए हमारी पूरी कोशिश है कि आपको सही जानकारी मिले। अगर आपको कहीं कुछ किसी का मिस्टेक लगेगा तो कमेंट करके बताना। हमारी बिल्कुल कोशिश है कि आपको हंड्रेड परसेंट राइट जानकारी मिले। अयोध्या श्री रामचंद्र जी की नगरी, यूपी उनतीस टू बी अलॉटेड, मतलब यूपी उनतीस जहाँ तक अभी अलर्ट नहीं हुआ है, अलर्ट होगा ये, इसका यहाँ पर कोई अभी सिस्टम नहीं है, खाली है। यूपी तीस है हरदोई का, यूपी इकतीस खीरी और राष्ट्रीय राजधानी उत्तर प्रदेश की लखनऊ का अगर कोई वाहन है, यानी कि उसका स्वामी जो है लखनऊ का रहने वाला है, वो वाहन निजी लखनऊ का ही है, तो उसका नंबर जो होता है वो क्या होता है, यूपी बत्तीस होता है। उसके अगर बात करें यूपी तैंतीस तो रायबरेली, यूपी चौंतीस सीतापुर, यूपी पैंतीस उन्नाव, अभी आपने देखा था बहुत ही ज़्यादा सुर्खियों में है उन्नाव, है ना। यूपी छत्तीस अमेठी और यूपी सैंतीस हापुड़। आगे चलिए दिखाते हैं जो बचे हुए डिस्ट्रिक्ट हैं, पूरा देखना वीडियो। यूपी अड़तीस हापुड़, सॉरी सैंतीस और अड़तीस उनतालीस का यहाँ पर कोई डिटेल नहीं है, लगता है वो खाली है। यूपी चालीस बहराइच का, यूपी इकतालीस बाराबंकी, यूपी बयालीस फैजाबाद, यूपी तैंतालीस गोंडा, यूपी चौवालीस सुल्तानपुर, पैंतालीस अंबेडकर नगर, यूपी छियालीस श्रावस्ती, यूपी सैंतालीस बलरामपुर, यूपी पचास आजमगढ़, यूपी इक्यावन बस्ती और यूपी बावन है देवरिया, ध्यान से देखते जाना। यूपी तिरपन गोरखपुर, यूपी चौवन मऊ, यूपी पचपन सिद्धार्थनगर, उसी तरह से छप्पन है महाराजगंज, सत्तावन पदरौना, मतलब कि ये तो मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है, अभी मैं आपको कंफर्म करता हूँ क्या है ये यूपी सत्तावन का, ध्यान देना। मित्रों जो पदरौना है ना, ये कुशीनगर से संबंधित है, कुशीनगर, ठीक है, तो याद रखना। यूपी जो सत्तावन है ये कुशीनगर से रिलेटेड है, पदरौना कुशीनगर में आता है। यूपी अट्ठावन संत कबीर नगर, यूपी उनसठ अभी नहीं है, यूपी साठ बलिया, इकसठ गाजीपुर और बासठ है जौनपुर। उसके आगे देखते चलना तो तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ सभी यहाँ पर आपको दिए गए हैं, इनको ध्यान से देख लेना। जौनपुर, मिर्ज़ापुर, सोनभद्र, बनारस, भदोही, चंदौली। और अगर आपको लगता है कि कोई हमने नहीं बताया तो कमेंट करके पूछना, आपको सब बता दिया जाएगा, ठीक है ना। एक पिछला वीडियो हमने बनाया था उसमें भी ये सारी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छे से बताया था, आप पिछला वीडियो जरूर देखना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करना, वहाँ पर आपको दो तीन वीडियो का लिंक दे दिया जाएगा, उसे आप देख लेना, इससे रिलेटेड सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और सभी के लिए उम्मीद करते हैं हेल्पफुल होगा, क्योंकि आपके घर में भी वाहन होगा, गाड़ी होगी, तो वहाँ से आप लोग उसे समझ सकते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि कैसे आप किसी वाहन को देख करके उसे वह मालिक का नाम पता करें, ध्यान से देखना।
देखिए, किसी वाहन का अगर आपको नंबर पता करना है तो आप पता कर सकते हैं उसके मालिक का नाम। जैसे एग्जांपल के लिए मैं एक वाहन का नंबर यहाँ पर बता रहा हूँ जो कि मुझे मालूम नहीं किसका है, कहाँ का है, ठीक है। जैसे कोई गाड़ी है, मानते हैं यूपी सत्तर और उसका नंबर है एटी और ग्यारह दस। देखिए यहाँ पर नंबर अपना गाड़ी का सही डालना, वाहन का जो भी होगा, ठीक है, कोड नंबर और वो। तो आपको क्या करना होगा, उस वाहन के मालिक का नाम और डिटेल निकालने के लिए आपको एक काम करना होगा जो कि गवर्नमेंट तौर पर अलाउ है, कोई भी प्राप्त कर सकता है। इसके लिए आपको टाइप करना होगा W A H A N वाहन अपने मैसेज बॉक्स में, कोई भी एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करना। वाहन लिखने के बाद आपको स्पेस देना है, स्पेस देने के बाद ये सारा नंबर लिख देना है, यूपी सत्तर, बीच में कोई भी स्पेस नहीं देना है, एटी और ग्यारह दस जो भी है सब पूरा लिख देना है। लिखने के बाद आपको मेन बात जो है भेजेंगे कहाँ पर, वो नंबर है सेवन सेवन थ्री एट, उसके बाद two nine nine eight, two nine nine eight और फिर है वो नाइन नाइन। ये सरकारी नंबर है गवर्नमेंट का। पहले इस पर मैसेज मिस कॉल करने से न्यूज़ का रजिस्ट्रेशन हो जाता था और न्यूज़ का मैसेज आता था, लेकिन अब नहीं आता है। इस नंबर पर अगर आप भेज देंगे मैसेज तो तुरंत फट से उधर से वाहन यानी कि UP RTO की तरफ से सारा डिटेल उस वाहन का आ जाएगा, जैसे उस वाहन के मालिक का नाम और उसका जो इंश्योरेंस वगैरह है, किस कंपनी से है, कब तक के लिए है, वाहन किस टाइप का है, डीजल से चलता है, पेट्रोल से चलता है, कब लिया गया, क्या कैसे, सारी जानकारी आपके नंबर पर तुरंत आ जाएगी। तो दोस्तों कमेंट जरूर करना इस वीडियो को कैसे लगा आपको, और मित्रों में ज़रूर शेयर करना। ये जानकारी हमने लास्ट में बताया इस वीडियो में, तो आप ज़रूर देखते रहना इसे, ठीक है, और शेयर ज़रूर करना। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करके जाना।